दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडिया और नए नी जैनकारी के वाला के लिए अच्छा मिल चुम्हाताएंगे कैसे बिजनस आइडिया के बारे में जिसका डीमांड मार्केट में बहुत ही जादा है और यह बिजनस दो बहुत ही सिंपल है और ऐसे बिजनस करने वाले रोगों की चंख्या जो है बहुत ही कम है यानि अगर आप इस बिजनस को करते हैं तो 100 तो नहीं कह सकते हैं लेकि 99% possibility है कि आप इस बिजनस में सक्षेस हो सकते हैं तो दोस्तों यह बिजनस बहुत ही सिंपल है आगे हम आपको इस बिजनस के बारे में पूरी डीटेल से बताएंगे दोस्तों आज हम बात करेंगे एल्यूमिनियूम फॉइल कंटेनर बिजनस के बारे में दोस्तों आज कल हर चीज होम डिलिवरी में आने लेगी है इवन फूड भी आजकल हम जादा से जादा हॉम डिलिवर करते हैं इसके अलावा अगर हम सफर पर जा रहे हैं तो वहाँ पर भी हम फूड साथ में लेके जाते हैं तो जिस कंटेनर में यह फूड आता है उसे कहते हैं ऐल्यूमिनियूम फॉइल कंटेनर दोस्तो इसकी खासेत यह होती है कि इसमें फूड जो है वो गरम का गरम रहता है ताजा रहता है और सबसे अच्छी बात यह है कि यह जो कंटेनर होता है यह रिसैकलेबल होता है तो इससे pollution का भी कोई खत्रा नहीं होता है तो आईए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस business को करने के लिए कौन सी machinery के आशकता होगी इसमें कितनी costing लगेगी इसमें कितने raw material लगेगा इसमें कौन से license लगेंगे आज हम इसी बारे में discussion करेंगे तो दोस्तो बने रहे वीडियो में अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को subscribe करतीजे और दोस्तो इस वीडियो को like जरूर कीजेगा आईए दोस्तो देखते हैं इस business के बारे में दोस्तों अगर बात की जाए इस business को start करने के लिए area की तो आपको industrial area में ये business को start करना होगा लगबग लगबग आप इस business को करने के लिए 1500 square feet से तो 2000 square feet के area में आप ये business को start कर सकते हैं उस area में आपको electricity भी commercial लेने होगी और वहाँ पर पाने की वेवस्था भी अच्छी खासी होनी चाहिए तो आए दोस्तों अब हम देखते हैं कि इस business को करने के लिए हमें कौन से machines क्या आपशकता होगी और कौन से वाले raw material क्या आपशकता होगी दोस्तों इस business को करने के लिए दो type की machines आती है एक होती है semi-automatic एक होती है fully-automatic आप अपके budget के हिसाब से ये machines को खरीद सकते हैं अगर आप semi-automatic machine खरीदना चाहते हैं तो ये आपको लगबल लगबल हो जाएगी 15 लाग से तो 18 लाग के बीच में और अगर आप fully-automatic machine खरीदना चाहते हैं तो ये हो जाएगे आपको 20 लाग से तो 25 लाग के बीच में दोस्तो आप अपने budget के हिसाब से इन machines को खरीद सकते हैं अब रहा सवाल इस business को ये machines को कैसे चलाते हैं तो दोस्तो जो अब आप machine खरीदते हैं तो वहां की जो उस company के engineers होते हैं वो आखर के आपको personal level पर इसका training देते हैं कि ये machine किस तरह से चलाई जाती है और इस business को किस किया जाता है दोस्तों अगर बात की जाए इसके raw material की तो आपको indiamart.com वर 1500 रुपे से तो 200 रुपे के बीच में पर केजी के हिसाब से इसकी aluminum foil sheet खरीद दी होगी जो आप अपने budget के हिसाब से खरीद सकते हैं इसके अलावा आपको जरूरत होगी packing boxes की जिसमें आप जब आपका production complete हो जया तो जिन boxes में आप रख करके इसे भेजोगे उन boxes की भी आपको इसमें raw material में जरूरत होगी दोस्तों अगर बात की जाए इस business में लगने वाले manpower की तो आपको सबसे पहले तो दो skilled worker रखने होंगे इसके अलावा other जो काम होते हैं उसके इसाब से तीन unskilled worker भी अगर आपने रखे तो भी चलेगा इसके अलावा जब आपका product पोना बनके ready हो जाता है तो आपको दो salesman भी रखने होंगे जो आपका product की marketing कर सके दोस्तों अगर बात की जाए इस business में लगने वाले license की तो सबसे पहले तो आपको पुद्योग आधार का license लेना होगा इसके बाद आपको इसमें trade license भी लेना होगा इसके बाद आपको लगेगी जरुवत no pollution के license की अगर आप ये business को शेहर में कर रहे हैं city के अंदर आता है तो आपको no pollution का license भी बहुत ज़्यादा इसमें important होगा इसके अलावा आपको लगेगा GST का number और जो भी आपके local level पर जो license लगते हैं वो भी आपको लेने होगे दोस्तो अगर बात की जाए इसमें loan की तो यह जो business है इसमें मुद्रा लोन ले सकते हैं और भी government की कई scheme से जिसे जाकर के आप जो nationalized bank होते हैं वहाँ पर जाकर के आप चेक कर सकते हैं तो दोस्तो अब हम देखते हैं इस business में लगने वाली marketing के बारे में दोस्तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके targeted customer इस business में कौन हो सकते हैं जैसे कि hotels है, restaurant है, superbazar है, showrooms है, wholesale वाले जो लोग है वो भी आपके targeted customer हो सकते हैं इसके अलावा जैसे railways है या जहां पर travel जादा होता है, ऐसे इसमें जो home delivery food बनाए जाते हैं वो लोग भी आपके targeted customer हो सकते हैं तो दोस्तो इसके marketing के लिए आपको दो से तीन person salesman आपको रखने होंगे जो इन सारी जगों पर जाकर की visit करके आपके लिए order ला सके तो दोस्तो इसका लिए marketing है इसमें बहुत जादा brand की ज़रार ज़रूत नहीं है इसलिए आपको packaging पर उतना ध्यान नहीं भी दिया तो भी चल सकता है लेकिन आपको manufacturing के साथ-साथ इसके marketing पर भी उतना ध्यान देना होगा तो दोस्तो ये थी all or basic information इस business के बारे में हम इसी तरह के innovative ideas लाते रहते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बैल एकन ज़रूर दबाए ताक कि आपको हमारी हर अपडेट्स इसी तरह मिलती रहे तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए वंदे मात तो